सांपों के बारे में कुछ रोचक तथ्य part 4। पहला, जब सांप को खतरा महसूस होता है तब अपने शरीर को हल्का करने के लिए वह इंसानों के समान उल्टियां करता है ताकि वो तेजी से भाग पाए। दूसरा, दुनिया भर में कई तरह के दो सिर वाले सांप भी पाए जाते हैं और ये दो सिर वाले सांप भोजन के लिए लड़ सकते हैं। तीसरा, सांप अपनी नाक से नहीं बल्कि अपनी जीभ से गंध का पता लगाते हैं। साथ ही सांप को अपने आसपास का पता अपनी जीभ से ही चलता है। चौथा, हमने कई जानवरों और पक्षियों को देखा है जिसे ट्रेनिंग दी जाती है और उनकी सीखने की क्रिया को नियंत्रित किया जा सकता है, लेकिन सांपों के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं किया जा सकता क्योंकि उनके दिमाग में अन्य जीवित प्राणियों की तरह सेरिब्रल हेमिस्फीयर नहीं होता है। पांचवां, दुनिया का सबसे छोटा सांप थ्रेड स्नेक है जो कैरेबियन सागर में सेंट लूसिया, मार्टीनिक और बारबाडोस द्वीपों पर पाया जाता है। इसकी लंबाई 10 से 12 सेमी होती है।
Please subscribe, like, share, comment, and follow my channel.